वाराणसी की gyanvapi masjid से जुड़ी हुई बड़ी खबर। आपको ये बताएं कि इस मामले की जो नया मामला है इसकी सुनवाई फास्ट ट्रैक कोर्ट में होगी। सिविल जज ने केस को फास्ट ट्रैक कोर्ट में ट्रांसफर कर दिया है। 30 मई को फास्ट ट्रैक कोर्ट में पहली सुनवाई होगी। तो चलिए सीधा चलते हैं काशी और सुनते हैं ज्ञानवापी पर क्या बोल रही है काशी। तो आपको सुनवाएंगे क्योंकि काशी से अलग अलग प्रतिक्रियाएं सभी के सामने आ रही है। और इससे पहले तीन तस्वीरें आप देखिए। आज जो सुनवाई हुई, दरअसल ये जो नई याचिका दायर की गई है, ये केस अब फास्ट ट्रैक कोर्ट में ट्रांसफर कर दिया गया है। जो नया केस है वो फास्ट ट्रैक कोर्ट में ट्रांसफर कर दिया गया है। 30 मई को अब मामले में अगली सुनवाई होगी। कुल मिलाकर 7 ऐसी याचिकाएं हैं जिन पर जिला अदालत सुनवाई कर रही है। और इसी बीच बड़ी खबर इस वक्त यही है कि आज जो सुनवाई हुई है वो ये है कि अब ये जो नया केस है इसको फास्ट ट्रैक कोर्ट में ट्रांसफर कर दिया गया है, जिसकी अब जो अगली सुनवाई है वो 30 मई को होनी है। ये अपडेट हम आपको तीन तस्वीरों के जरिए बता भी रहे हैं। साथ ही एक के बाद एक जो वीडियोस सामने आ रहे हैं, हिंदू पक्ष जो दलीलें रख रहा है, क्योंकि अभी तक हिंदू पक्ष की तरफ से सात याचिकाएं करीब करीब दायर की जा चुकी हैं और ऐसे में जो नई याचिका दायर हुई कल, वो अब केस फास्ट ट्रैक कोर्ट में ट्रांसफर कर दिया गया है, जिसकी सुनवाई 30 मई को होनी है। और अब आपको सीधा काशी लिए चलते हैं और सुनवाते हैं ज्ञानवापी को लेकर।
थी। फास्ट ट्रैक कोर्ट में ट्रांसफर किया गया है अब केस को। इस मामले की अगली सुनवाई अब 30 मई को होगी।
30 तारीख को मंडे को पेश होगा मुकदमा, अब उस दिन सुनवाई होगी। ठीक, बस।
ज्ञानवापी परिसर में जो शिवलिंग मिला है बाबा का, उसका प्रतिदिन पूजा पाठ हो, पूजा पाठ किया जाए। मुस्लिम को जाने के लिए प्रतिबंधित किया जाए। ज्ञानवापी परिसर हिंदुओं को सौंपा जाए।
अच्छा, आज क्या हुआ?
आज जो कोर्ट में फास्ट ट्रैक कोर्ट में ट्रांसफर कर दिया गया है। अगली हियरिंग 30 तारीख।